ना किसी ने इसकी सूद लिए। ये देखिए तैयार रस्सी बम भी आप दिखाई दे रहे हैं आपको, जो कि पूरी तरीके से तैयार हो चुके। किस तरह लावारिस अवस्था में पड़े, इनमें ब-, बत्ती भी है, सुतली भी है और यही फैक्ट्री उसी आरोपी की है। स्थानीय लोगों में भी बहुत गुस्सा है कि आखिर इसको इतने लाइसेंस की मंजूरी।
और बड़ी खबर आपको यहां बता रहे हैं, हरदा के SP को हटा दिया गया है। ये एक्शन हुआ है हरदा कांड में, बड़ा एक्शन, बड़ी कार्रवाई हुई है, SP को हटा दिया गया है। इस वक्त की ये बड़ी खबर News18 मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ पर ये बड़ी अपडेट आपको बता रहे हैं। बड़ा एक्शन हुआ है, पुलिस हेडक्वार्टर में अटैच किया गया है। हरदा के SP को हटाकर पुलिस हेडक्वार्टर में अटैच, SP को माफ की जगह हटाया गया है। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो हरदा कांड में ये बड़ा एक्शन हुआ है, बड़ी अपडेट जहां SP को हटाया गया है। तो लगातार सीएम ने यहां पर सख्त निर्देश दिए हुए हैं, जो भी लापरवाही हुई है, जो भी दोषी है, उन पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी, नजीर बनेगा फैसला, सीएम ने यह साफ कर दिया है। तो हरदा हादसे के बाद News18 की टीम ने घटनास्थल के पास जांच की तो घटनास्थल से दो किलोमीटर आगे रहेटा खुर्द में एक ऐसी ही फैक्ट्री मिली। यहां पर काम करने वाले मजदूर भाग गए। वहीं एक मजदूर ने बातचीत में कहा कि धमाके के चलते वो दहशत में है। करीब सौ मजदूर यहां काम करते हैं जो सभी काम छोड़कर चले गए हैं, लेकिन कई एकड़ में बारूद और बॉम्ब फैला हुआ है।
Harda blast के पास जो घटना हुई उस फैक्ट्री से दो किलोमीटर दूर हम उस फैक्ट्री पर पहुंचे। News18 की टीम उस फैक्ट्री पर पहुंची है जो यह मोहसिन खान की है। यहाँ पर दिखता तो एक खेत है, लेकिन इस फैक्ट्री को आप देखिए अवैध तरीके से संचालित होती फैक्ट्री का नजारा देखिए, कितना बड़ा मात्रा में बारूद का जखीरा यहाँ पर जमा है। ये सारे जो ये आपको छोटे-छोटे ये झोपड़ी नुमा जो कुटिया जैसा कुछ नजर आ रहा है, इसमें बारूद भरा हुआ है और कई मैट्रिक टन बारूद है यहाँ पर, जिसकी कोई देखने वाला नहीं, जिसको कोई सुनने वाला नहीं। ये फैक्ट्री मालिक मोहसिन खान की फैक्ट्री है और यहाँ पर हम यहाँ पर जो देख रहे हैं, इनको भी दिखाओ, ये इनकी भी बात सुनो। बताइए आपकी क्या बोल रहे हैं आप? ये देखिए, आपका नाम क्या है?
मेरा नाम तो फारूक है।
तो ये फारूक है, बता रहे हैं कि यहाँ कोई बारूद नहीं है। ये फैक्ट्री किसकी है ये?
तो मेरे को बताइए तो मोहसिन की है, मोहसिन की।
तो यहाँ क्या स्थिति है, फैक्ट्री के लोग कहाँ हैं सब?
अभी अभी आप आप यहाँ बताइए सर, कुछ है क्या बताइए तो आप।
यहाँ पर ये बारूद वगैरह दिख रहा है, ये, ये क्या है यहाँ पर?
नहीं तो दिखाइए ना, चल के दिखाइए आप।
ये अच्छा, ये खाली है।
ये तो खाली है, सब खाली है तो।
यहाँ पर फारूक बता रहे हैं कि ये कोई फे-, बारूद का जखीरा नहीं है, सब खाली है यहाँ पर। अ, फैक्ट्री मालिक कहाँ है?
वो तो अभी हरदा में है।
अच्छा, ये घटना हुई कल परसों या कोई कल और आज में आया कोई प्रशासन ने कितना स्टॉक है, तो क्या कहना है उनका?
आए थे सर, आए थे प्रशासन आए थे। प्रशासन ने देखा करा कि अभी कुछ भी नहीं है, सब खाली है, आप भी देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है।
तो ये फैक्ट्री कब से बंद हुई? कल से सब मजदूर चले गए कि?
नहीं नहीं नहीं, हमारा काम जैसे दस पंद्रह बीस लोग कर रहे थे, दस पंद्रह बीस लोग कर रहे थे। कल ये हादसा हुआ और वो चलेगा घर अपने सुबह दस बजे।
अच्छा, तो अब यहाँ पर कोई भी आ, आज की फिलहाल में कोई मजदूर नहीं है?
नहीं, कोई मजदूर नहीं है।
और आपका कहना है कि सब काम नियमानुसार चल रहा है, किसी भी तरह की फेक।
सर वो तो शासन जानता है इस बात को सर।
वहीं मौत का कारखाना चलाने वाले आरोपी खुद भी बारूद के ढेर पर रहते थे। आसपास के लोगों का आरोप है कि आरोपी के घर में पटाखे भरे हुए हैं। News 18 बीच हरदा में मौजूद पुरानी सब्जी मंडी में आरोपी राजेश और सोमेश अग्रवाल के घर भी पहुंचा और वहां के लोगों से बातचीत की।
ये जो सब्जी मंडी है, बाजार एक बड़ा, यहाँ के सारे रहवासी दुकानदार यहाँ पर इकट्ठा हैं जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में हैं। ये लोग लगातार विरोध करते आए हैं कि आखिर इसको पटाखा फैक्ट्री को।